कोई प्रश्न इनसे बाहर नहीं रहेगा। बड़ा प्रयास किया है मैंने आपके लिए, बहुत मेहनत से ये तैयार करता हूँ। तो पहला प्रश्न जो आपका है, श्री मंगरे मंगलेश डबराल जी का जन्म कब हुआ था? तो मंगलेश डबराल जी का जन्म है वो 1948 में हुआ था, यानी भारत स्वतंत्र होने के एक वर्ष बाद। कवि ने अपने काव्य में किसका पक्ष लिया है? कवि ने अपने काव्य में उपेक्षितों का पक्ष लिया है। अंतरा किसे कहते हैं? सथाई टेक को छोड़कर गीत के शेष भाग को अंतरा कहते हैं। अगला प्रश्न है, संगतकार कविता में सथाई किसे कहा गया है? संगतकार कविता में गीत की मुख्य टेक को सथाई कहा गया है। अगला प्रश्न है, संगतकार मुख्य गायक को ढांढस कब बंधाता है? जब उसका राग गिरने लगता है तब संगतकार मुख्य गायक को ढांढस बंधाता है। तो विद्यार्थियों, यदि आप चैनल में से आप में से चैनल पे कोई नया है तो भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दिया करें। बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। पहले भी मैं बता चुका हूं कि सारा सिलेबस जो है आपको चैनल पर उपलब्ध मिलेगा। बस आपको रचना का नाम और चैनल का नाम डालना है, आपके सामने हाजिर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संगतकार की मुख्य भूमिका क्या होती है? मुख्य गायक के स्वर को शक्ति देना ही संगतकार की मुख्य भूमिका होती है। प्रश्न नंबर सात, संगतकार से क्या तात्पर्य है? मुख्य गायक के सहायक गायक को संगतकार कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मनुष्यता का अर्थ क्या है? मनुष्यता का अर्थ है भलाई की भावना।
अगला प्रश्न है, कवि ने संगतकार की कौन सी महानता की ओर संकेत किया है? कवि ने संगतकार की मुख्य गायक के स्वर को उठाने के लिए अपने स्वर को नीचे रखने वाली बात को है ना महानता की ओर संकेत किया है। अगला प्रश्न है, संगतकार कविता के रचयिता कौन है? तो मंगलेश डबराल हैं। अब करेंगे हम बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तरों को, जिसके चार ऑप्शन विकल्प जो है ना आपके सामने होंगे। एक ऑप्शन उसमें से, विकल्प उसमें से सही रहेगा। तो जैसा कि पहला प्रश्न आपके सामने है, डबराल किस प्रदेश के रहने वाले हैं? तो किस प्रदेश के रहने वाले हैं? उत्तर प्रदेश के, उत्तराखंड के, हरियाणा के या पंजाब के? तो इसका उत्तर रहेगा उत्तराखंड के। संगतकार की आवाज़ कैसी हो गई है? भारी, ऊंची, अति मधुर या कमजोर? तो संगतकार की आवाज़ कैसी हो गई है भाई? भारी। अगला है, मुख्य गायक का गला कैसे बैठता है? <clears throat> शीत में, तार सप्तक में, रागों में या प्रतिभोज में? तार सप्तक के अनहद में जब अवरुद्ध हो जाता है उसका गला, तब संगतकार ही उसे संभाले रखता है। तो तार सप्तक में जब उसका गला बैठता है, तो विद्यार्थियों तार सप्तक के बारे में आपको पता है कि सारे गा मा पा में पैधानी सा जो आपका सरगम होता है, और जब वह ऊंचे स्वर को उठाता है तो उसका गला है वो साथ छोड़ने लग जाता है, तो <clears throat> उसे तार सप्तक कहते हैं। संगतकार शीर्षक कविता के कवि का नाम क्या है? तो संगतकार जैसे पहले भी आ चुका है, मंगलेश डबराल, ए ऑप्शन इसका सही रहेगा। अगला प्रश्न, संगतकार शब्द किसका प्रतीकार्थ है? सहयोगी का, संग चलने वाले का, या भजन सुनने वाले का, या उपदेश श्रोता का? तो ऑप्शन ए इसका है ना बिल्कुल सही रहेगा, सहयोगी का। अगला प्रश्न है, संगतकार कौन सी रचना है? ये उपन्यास है, नाटक है, कहानी है, कविता है, निबंध है, क्या है? तो जैसे कि आपने पढ़ा है, सी ऑप्शन इसका सही रहेगा, कविता है। किस आवाज को कमजोर एवं कांपती हुई बताया गया है? मुख्य गायक की आवाज, संगतकार की आवाज, श्रोता की आवाज़ या गीत की आवाज़। तब नीचे से कांपती हुई आती है उसकी आवाज़। तो भाई कमजोर कांपती हुई संगतकार की जो आवाज़ है वो इसका रहेगा अर्थ, उत्तर रहेगा बी। ये सी ऑप्शन इसमें मिस प्रिंट है, तो संगतकार रहेगा इसका उत्तर। अगला है, संगतकार का नाम का काम क्या है? मुख्य गायक की आवाज़ में अपनी आवाज़ को मिलाना, यही ए ऑप्शन ही इसका सही रहेगा, मुख्य गायक की आवाज़ में अपनी आवाज़ मिलाना। अगला प्रश्न है, प्रस्तुत कविता में स्थायी या टेक को छोड़कर गीत के चरण को क्या कहते हैं? तार सप्तक कहते हैं, तान, अंतरा या सरगम? अंतरा कहते हैं उसे। देखो आप सॉन्ग सुनते हैं तो उनमें अंतिम पंक्ति है वो उसी के अंदर जाकर के मिलती है, छंद में छंद मिलता है, अंतरे में अंतरा मिलता है। तो अंतरे में अंतरा मिलाना, अंतरा क्या होता है? देखिए मैं आपको दो पंक्तियाँ बताता हूँ। जैसे हम प्रेयर करते थे बहुत पुराने समय में कि सच्चा तू करतार है, सबका पालनहार है, तेरा सबको आसरा, सुखों का भंडार है। अब ये जो है ना लास्ट में है मिलता है, ये अंतरा है, तीनों पंक्तियों के लास्ट में है ही मिलेगा। तो इस तरह से हम इसको अंतरा कहते हैं। तो अंतरा इसका सही अर्थ रहेगा, उत्तर रहेगा। नौ सखिया किसे कहते हैं? भाई नौ सखिया जिसने अभी अभी सीखना आरंभ किया हो, पहला ही ऑप्शन इसका है ना सही रहेगा। देखिए <clears throat> ये रहा। मुख्य गायक की गरज में यहाँ गर्ज का अर्थ क्या है? गर्जन, गड़गड़ाहट, ऊंची गंभीर आवाज या ऊंची गंभीर आवाज, ऊंची गंभीर आवाज या ऊंची गंभीर आवाज। तो ऑप्शन एक जैसा ही है। वैसे गर्ज का अर्थ यहाँ सही मायने में जरूरत होता है, लेकिन यहाँ ऊंची गंभीर आवाज से आशय है कि मुख्य गायक के पास आकर के वह भी उस मुख्य गायक की तरह ऊंची गंभीर आवाज में ही गाना सीख जाए। स्थायी किसे कहा जाता है? स्थान को, स्थिर को, गीत की मुख्य टेक को या फिर गीत के शेष भाग को। तो गीत की मुख्य टेक को है स्थायी कहा जाता है। अगला जो प्रश्न है आपका, अनहद का कविता में के संदर्भ में क्या अर्थ है? अनहद मतलब सुर को छोड़ करके किसी दूसरे सुर की तरफ चला जाए, है सीमाहीन, असीम, अनंत या असीम मस्ती। तो असीम मस्ती यानी मस्त होकर के जब वो है ना सीमा को लांघ देता है। वैसे अर्थ तो उत्तर तो इसका सीमाहीन भी आ सकता है, लेकिन यहाँ जब वह गायक होता है ना, गायक मस्ती में आकर के जब अपनी सीमा से परे हो जाता है तो वो उसको हम असीम मस्ती कहते हैं। डी ऑप्शन इसका सही रहेगा। तार सप्तक किसे कहते हैं? सरगम के ऊंचे स्वर को, पके हुए राग को, मध्य स्वर में गाए गए राग को या अति धीमे स्वर को। तो सरगम के ऊंचे स्वर को कहा जाता है। अगला जो आपका प्रश्न है, किस कारण से मुख्य गायक की आवाज़ साथ नहीं देती? थक जाने के कारण, ताल उखड़ जाने के कारण, गला बैठ जाने के कारण या सांस फूल जाने के कारण। तो इसका ऑप्शन सी रहेगा, गला अवरुद्ध हो जाने के कारण, गला बैठ जाने के कारण। अगला प्रश्न है, मुख्य गायक को यह एहसास कौन दिलाता है कि वह अकेला नहीं है? श्रोतागण, वाद्य तंत्र को बजाने वाले, गीत के लेखक या संगतकार। तो इसका अर्थ जो है सीधा सा यही है कि संगतकार ही उसको संभालता है जब मुख्य गायक नहीं गा पाता है। मुख्य गायक का स्वर किस में खो जाता है? मध्यम अंतरे की तान में, अंतरे की या अंतरे की तान में या अंतरे के जटिल तान में। तो इसका रहेगा अंतरे की जटिल तान में। अगला प्रश्न है, संगतकार के धीमे स्वर में क्या निहित रहती है? प्रेरणा, ज्ञान, स्वरबोध या पीड़ा। तो ये आएगा, इसका जो उत्तर रहेगा वो रहेगा प्रेरणा। क्या धीम धीमे स्वर में क्या रही निहित होती है भाई? प्रेरणा निहित रहती है। ये मिसप्रिंट है। मुख्य गायक के साथ स्वर साधने वाला कौन है? सितार वादक, तबला वादक, सह गायिका या संगतकार। तो वही उत्तर आएगा, संगतकार ही रहेगा इसका उत्तर। सरगम का अर्थ क्या है? चट्टान, सरक कर चलना, स्वरबोध या सरोवर। तो स्वर का बोध होना ही क्या है? सरगम है। मुख्य गायक के भारी स्वर का उपमान क्या है? चट्टान, समुद्र, स्वरबोध या झील। तो चट्टान जैसा गला, ये चट्टान इसका सही अर्थ रहेगा। इस प्रकार विद्यार्थियों हमने आपके ये प्रश्न हैं कर लिए हैं। आप बने रहना मेरे साथ अगले वीडियो तक। बहुत जल्द हम गद्य खंड के सारे प्रश्नोत्तरों को इस तरह से करेंगे, तो मेरे साथ बने रहना। मिलेंगे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।